स्वागत है आपका softworld india के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर। अगर आप एक रिटेल चैन या होलसेल बिजनेस रन कर रहे हैं और आप Due Quantity Balance को रिकैलकुलेट करना चाहते हैं तो ये वीडियो आपको इस प्रोसेस में गाइड करेगा और आप इसे क्विकली प्रोसेस कर पाएंगे। रिकैलकुलेट किसी भी चीज़ को दोबारा count या मेजर और न्यू डिटेल्स इंफॉर्मेशन का यूज़ करना होता है। Retailgraph सॉफ्टवेयर में परचेज और सेल्स ट्रांजैक्शन में Due Quantity Balance रिकैलकुलेट करना है तो सिस्टम मेंटेनेंस विंडो से कर सकते हैं। अब इस वीडियो में देखते हैं Due Quantity Balance को रिकैलकुलेट करने के बारे में। इसके लिए सबसे पहले Retailgraph के ऑप्शंस मेन्यू को सिलेक्ट करेंगे, फिर सिस्टम मेंटेनेंस पर क्लिक करते हैं। यहाँ से रिकैलकुलेट ऑप्शन पर क्लिक करते ही सारे रिलेटेड फीचर्स शो होंगे। अब यहाँ से Purchase order टैब को सिलेक्ट करते हैं, फिर फ्रॉम से टू डेट रेंज को सिलेक्ट करते ही उसी मुताबिक बैलेंस क्वांटिटी रिकैलकुलेट हो जाएगा। अब रिकैलकुलेट ऑप्शन पर क्लिक करते ही आपको सक्सेसफुल मैसेज शो होगा, फिर ओके बटन पर क्लिक करते हैं। तो ये था Retailgraph में सेल्स रिकैलकुलेट करने से जुड़ा वीडियो। We hope इस वीडियो की हेल्प से अब आप ये प्रोसेस क्विकली एग्जीक्यूट कर पाएंगे और आप इस प्रोसेस पर हमारी सपोर्ट टीम से भी हेल्प ले सकते हैं। ऐसे और हेल्पफुल वीडियोस के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.